हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है आशुतोष अस्वानी और आप देख रहे हैं आशुतोष अस्वानी ट्रिपल आईटेन चैनल और आज का हमारे वीडियो होने वाला है अबाउट ट्रिपल आईटी वड़ोद्रा ओके और हमारे इस कॉलिज और इंस्टिटूट रिव्यू प्ल और इसके लिए मैं काफी ओनेस्ट रिव्यू दूंगा इस इंस्टिटूट के बारे में और हम चालू करते हैं वीडियो के साथ आज की वीडियो में हम बेसिकली पांच टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं डेट आर प्लेस्मेंट्स फैकल्टी हॉस्टल मैस एंड कट आफ हम चालू करते हैं प्लेस्मेंट के साथ आफ ट्रिपल आइटी वड़ोद्रा अब यह इंस्टिटूट है मैं आपको इसका तूसाद नाइंटीन ट्वेंटी तूसाद नाइंटीन ट्वेंटी का प्लेस्मेंट बता दूं हंड्रेट परसंट स्टूडेंट्स ऑफ बीटेक और थर्टीन लेक्स देखे आपको पता भी चल रहा है कि कितना सही कॉलेज है नंबर अफ कंपनी विजिटे थर्टी एट इंटरनेशनल ओफर्स रसी फ्रम जर्मनी और मलेशिया टॉप रिक्रूटर्स बड़ी बड़ी कंपनी जें बड़ी बड़ी एवन्सी जें मैनेजमेंट रिसर्ज और डेवलपमेंट रिसर्च इंजिनियरिंग असोचेट डेटा साइन्टेस्ट और आप देख सकते हैं बागी लाइक असोचेट कंसल्टन एनलिस्ट बिजनेस कंसल्टन एक्सेक्र राइट और हम नेक्स लाइड बे आते हैं और यह कुछ दूसरे प्लेस्मेंट स्टेस्टेक्स सेम यह 2019-2020 के प्लस एम्टेक्स हैं राइट बीटेक्स यह सी 61 स्टूडन्स की बेस्ट त्रेंड थी नमबर और एलिजिबर स्टूडन्स 58 और उन 58 के 58 प्लेस हो चुके हैं और टोटल नमबर और ओफर रिसीव 73 अब इसका मतलब क्या है वह मै ना भी करें किसी ओफर को कोई भी ओफर को तो वह उस्टूडन्स पर डिपेंड करता है लेकिन नमबर ओफ टोटल ओफर स्टूडन्स की बेस्ट्रेंड थी 16 स्टूडन्स वर रेजिस्टर्ड और एलिजिबर और 16 के 16 प्लेस हो गए राइट टोटल ओफर रिसीव 25 24 एंड सिमनली एम्टेक सी और एक और बात लास्ट यह इस तूसानीटीन टूइन डीज था स्टूस में अप्रोख्सिमेंटली 25 बच्टों को पी पीओ मिला है इसका गया मंदलब होता है कि जैसे आप किसी कंपनी में इंटर्ट्रीप के लिए जाते हैं और इंटर्ट्रीप में इ 25 students got pre-placement offered that is really awesome okay next देखते हैं faculty faculty के मैं क्योंकि खुद इस institute का student हूँ इसके लिए मैं बता सकता हूँ बहुत ही awesome faculty is institute के राइट और सबसे सबसे अची बात कई colleges और institute में मैंने सुझाएं कि जैसे सिर्फ ppt दिखाते हैं और ppt दिखा के lectures खतम हो जाते हैं काफी boring lectures रहते हैं नहीं होता है पर इधर ऐसा बिल्कुल नहीं है राइट जैसे मैं example दूं हमारे जो electronics सब्जेक्ट है हमारे जो electronics के professor है वह in fact उन्होंने अब तक इस पूरे semester में जब से online semester हमारा चल रहा है भी राइट तो पूरे semester में एक भी ppt पर कुछ नहीं किया है सब कुछ वह हाथ से लिखते हैं जो उनका tablet है उस पर लिखते हैं और समझाते हैं और in fact यह बिल्कुल भी one way communication नहीं होता है यह two way communication होता है वह बीज बीज में कुछ कुछ questions पूछते हैं कुछ students से students जवाब देते हैं फिर सर बढ़ाते हैं फिर questions पूछते हैं कुछ फिर students जवाब देते हैं तो यह completely two way communication होता है और lecture बिल्कुल भी boring नहीं होता है और यह सिर्फ electronics की बात नहीं कर रहा हूं मैं यह सेम मैक्स में अभी हमारा linear algebra चल रहा है मैक्स में और सिमिलर्ली physics में राइट फिजिक्स में हमें अभी modern physics thermodynamics और mechanics था इस सेमिस्टर राइट तो उसमें भी यह apply होता है और उसके अलावा मैं एक और बात कहूंगा जैसे हमाएं जो IT के सर हैं राइट और in fact सारे teachers वो one of the best teachers हैं जो में को आतक परस्नली में को लगते हैं वो one of the best teachers है अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं क्योंकि सबसे पहली बात हमें कोई जैसे अगर कोई नया topic चालू हो रहा है class में अगर मान लेते हैं 5-6 lectures का topic है सबसे पहले उसके बार में बताया जाता है कि उसका practical application का है उसका मलब real life real world में उसको practically apply कैसे करते हैं कहां भी apply होगा ताकि हम उस जो information को अभी हम gain करने वाले हैं उसको उसको हम properly समझ सके हैं और काफी helpful teachers हैं काफी helpful TAs है right TAs मलब teaching assistants और in fact वो हम कोई भी doubt पूछे right चाहे वो tutorial class हो की lab हो की normal lecture class हो right हम कभी भी कोई भी doubt पूछे teachers हमेशा ready होते हैं हमारे doubt लेने के लिए और TAs भी और in fact अगर कभी students को जादा doubts आते हैं तो अगर students request करे teachers से तो teachers special doubt classes भी arrange करवा देते हैं हमारे लिए right और उसके अलावा जैसे for example आप को ऐसा attention इज़र लेने की जरुष है नहीं की बहुत silly doubt है मैं पूछूंगा teachers क्या सोचेंगे teachers जवाब देंगी की नहीं देंगे ऐसा सोचने की जरुष है नहीं मैंने खुद ने इस semester के सबसे पहले दिन पर right max के सबसे पहले class में बहुत ही silly doubt पूछा था में को अभी भी भ्याद है और वह मैं जेए के time का course का सबसे आसान topic था उसका doubt मैंने पूछा था और मुझे था कि मैं पता नहीं क्यूं पूछ रहा हूं पर पूछू नहीं पूछू फिर भी मैं पूछा और सर ने हमे step by step पूरी basic से वो topic अच्छे से पूरा समझाया था तो आपको इदर doubt पूछते समय बिलकुल मनलब hesitate नह मेरा मतलब है उधर काफी interesting lab assignments होते हैं जैसे एक assignment था हमें कि हमें randomly कोई भी एक partner अलॉट कर दिया था lab timings में और हमें बोला था कि हमें using google meet और zoom call और something like that हमें उस partner से बात करनी है okay communicate करना है कुछ questions पूछने हैं वो questions का set हमें दे दिया गया था और जैसे हमें क्या था कि हमें वो बात चीत करनी है पूरा और वो basic definitely English का assignment और English में ही बात होगी उससे record करके उस recording को submit करना होता है तो इससे सबसे पहला फाइदा क्यूंकि मैं अभी first semester में हूँ तो हम अपने द सब्सक्राइब काफी इंट्रेस्टिंग लेब assignments हो जाते हैं ऐसा नहीं है कि कोई बहुत boring हो जाते हैं ऐसा नहीं है और overall आप देखी सकते हैं जैसे 13 लेक से average package है इतना सही average package तभी पहुंचा है जब awesome faculty राइट क्योंकि faculty अच्छी होगी तभी तो हम students इतने अच्छे होगी तो faculty की आपको टेंशन लेनी नहीं है बहुत सब्सक्राइब नेक्स चीज़ हम देख लेते हैं hostel के बारे में hostel की कुछ basic details मैंने इदर दे दी है जो official website में भी mentioned है that is the students are provided with semi furnished rooms जितना मुझे idea है three students के बीच में sharing होता है hostel rooms right hostel hostels में RO plant with water cooler है internet and wifi connection भी मिल जाएगा television with dth connection है dining all that is basically mess है right boys और girls के लिए separate floors पर जिबनेंदियम है sports facilities है कई सारी like table tennis carom board chess etc right music instruments भी मिल जाएंगे security है round the clock housekeeping भी है और for emergency ना हो पर emergency के लिए vehicle भी available right on call और यह hostel का address है अब मैंने hostel का address इदर क्यों दिया हुआ है वह एक बार मैं आपको बता देता हूँ आप actually अभी आप जो temporary campus है आप जो हमारा institute है वो अभी एक temporary campus में चल रहा है अभी उसका permanent campus under construction right तो अभी currently temporary campus में चल रहा है and that are basically जो lectures होते हैं वो होते हैं एड़ गांदी नगर temporary campus that is in GEC गांदी नगर that is government engineering college गांदी नगर और जो hostel है वो थोड़ा सा दूर है okay from the main college मनलब जो temporary campus है and the hostel से वो है साबर institute of technology that is at ताजपुर नहीं एट एमदाबाद हिम्मत नगर highway right in एमदाबाद के तो around half an hour to 40 minutes जितना time लगता है अब down करने में one way और उसकी जो facilities है बस facilities है for the students वो भी institute द्वारा ही provide करवाई जाती है तो उसकी आपको टेंशन लेने की जर्वत नहीं इंस्टिट्यूट वो facilities भी provide कर देता है और यह आप hostel रूंगा एक photo attach कर दिया यह भी मैंने official website से लिया है ओके मैं official website की link नीचे वीडियो के description में दे दूँगा आप देख सकते हैं in fact मैं बता हूँ यह काफी spacious rooms हैं कई और photos मैं कभी add कर दूँगा कि नीचे शायद link दे दूँग कई और photos की उसमें कई सारे बहुत जारा spacious hostel rooms है और तीन desk, तीन chairs, तीन beds, प्लस almira वो सब facilities मिलती हैं प्लस यह एक library का photo है इधर और library facility भी है प्लस अब थोड़ा खाने की बात कर लेते हैं मैस के कुछ photos है मैं मैं आपको लिख के तो क्या ही बता हूँ photos दिखा देता हूँ photos इंफक पता चल जाएगा यह थोड़ा ना भी है और इधर कई सारे और खाने के photos हैं और मैंने खेर senior से बात किये हमारे जो seniors हैं उन्होंने बुला in fact खाना काफी अच्छा है बहुत ही अच्छा खाना है आपको खाने की tension लेने की जरुद है ही नहीं जितना मुझे idea है three times का खाना plus one time snacks मिलता है और really बहुत अच्छा हो और finally last topic cutoffs क्या है cutoffs की बात करें तो वो है जो सा round 6 में CAC का cutoff था एकीस हजार दोसो पच्छाज और IT का cutoff सा तेईस हजार शेसो दस CCF round 2 में यह बहुत ही slightly बढ़के CAC हो गया 21884 IT हो गया almost 24,000 और in fact मेरी खुद की रेंग अप्रोक्स 23800 जितनी थी और में को खुद को CCF round 2 में IT मिला है और मैं personally बहुत बहुत खोश हूँ कि में को इतना सही awesome college मिला है और मैं आपको एक और बात बता दूँ यह जो last cutoff है ना 24,000 अप्रोक्स का CCF round 2 में IT का last year यह cutoff था अप्रोक्स 38,000 के आजू बाजू और यह cutoff जंप हो गया है अभी 24,000 यह क्यों हुआ है क्योंकि 13,000 लेक्स का average CTCS college का बहुत सही है और जिस तरह की अभी इदर आम जिस standard का क्या कह सकते हैं quality education provide किया जाता है ना मैं आपको बता सकता हूं यह triple IT को आने वाले अगले सालों में मेरे साफ से 3-4 सालों में इंडिया के टॉप triple IT में होगा और आज के वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक दे वीडियो शेर विडियो शेर विट शेर विट यह फ्रेंड्स एंड और सब्सक्राइब तो और चैनल थैंक यू सो मच